Drishti IAS के audio article प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल द इंडियन एक्सप्रेस में छपे लेख Why US Central Bank is forcing its economy into recession के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह audio article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के अर्थव्यवस्था खंड से जुड़ा है। तो आइए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। क्या वास्तव में America में मंदी आने वाली है? हाल ही में America में मध्यावधि चुनावों का आयोजन किया गया। यह चुनाव Congress के दोनों सदनों, House of Representative और सीनेट के लिए हुआ। इस मध्यावधि चुनाव में अमेरिकी आव्रजन नीति और गर्भपात नियम के अलावा US Federal Reserve द्वारा ब्याज दरों की वृद्धि आदि कुछ प्रमुख चुनावी मुद्दे रहे। दरअसल इस साल की शुरुआत से ही America उच्च मुद्रास्फीति और उच्च बेरोजगारी दर का सामना कर रहा है। इस संबंध में अमेरिकी Federal Reserve द्वारा ब्याज की दरों में वृद्धि के कारण अमेरिकी बाजार और भी फीका हो गया है। मंदी की आशंकाओं के बीच निवेशक भी बाजार से दूरी बनाए हुए हैं। अमेरिकी स्टॉक मार्केट के दो प्रमुख इंडेक्स Nasdaq Composite और Dow Jones Industrial Average 30 प्रतिशत से ज्यादा टूट चुके हैं। इसकी वजह से वैश्विक बाजार पर भी आशंकाओं के घोर बादल छाए हुए हैं। America में ऐतिहासिक उच्च मुद्रास्फीति के कारण संभावना जताई जा रही है कि आने वाले एक दो साल में America भयंकर आर्थिक मंदी का सामना कर सकता है। आगे बढ़ने से पहले आइए संक्षिप्त में जान लेते हैं मंदी, Federal Reserve System और Federal Funds Rate के बारे में, जिन्हें फेडरल बैंक 2022 की शुरुआत से ही लगातार बढ़ा रहा है। पहले मंदी को समझते हैं। असल में अर्थव्यवस्था से जुड़ी आर्थिक गतिविधियों जैसे कि उत्पादन, रोजगार, वास्तविक आय और अन्य आर्थिक संकेतकों में गिरावट को मंदी कहते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो जब किसी देश की अर्थव्यवस्था धीमी या सुस्त पड़ जाती है तो उसे आर्थिक मंदी कहा जाता है। तकनीकी आधार पर अर्थव्यवस्था में गिरावट का यह दौर लगातार दो तिमाही से अधिक होना चाहिए। Federal Reserve System की बात करें तो यह भारतीय रिजर्व बैंक की तरह अमेरिकी मौद्रिक नीति को विनियमित करने के लिए एक संस्था है। Federal Reserve को Federal Reserve System या फेड के नाम से भी जाना जाता है। संयुक्त राज्य America की यह केंद्रीय बैंकिंग प्रणाली 23 दिसंबर 1913 को अस्तित्व में आई। 20वीं सदी के पहले दशक में अमेरिकी अर्थव्यवस्था ने लगातार वित्तीय जोखिमों का सामना किया, जिसके कारण अमेरिकी मौद्रिक प्रणाली में सुधार के लिए केंद्रीय नियंत्रण की जरूरत महसूस होने लगी। इसी संदर्भ में Federal Reserve अधिनियम के जरिए Federal Reserve System की स्थापना की गई। 1930 के दशक के आखिरी सालों की महामंदी और 2000 के दशक के दौरान मंदी जैसी घटनाओं ने Federal Reserve की भूमिकाओं और जिम्मेदारियों को मजबूत किया है। वहीं एफएफआर यानी Federal Funds Rate वह ब्याज दर है जिस पर अमेरिकी वाणिज्यिक बैंक एक दूसरे से रातों रात उधार लेते हैं। इस संबंध में बैंक एक दूसरे से जिस दर पर उधार लेते हैं, उसी दर पर अपने ग्राहकों को भी उधार देते हैं। इसका मतलब हुआ कि अगर बैंक ऊंची दर पर उधार लेते हैं तो वे उपभोक्ताओं को भी ऊंची दर पर पैसा उधार देंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि भारत में रेपो दर का निर्धारण रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है, जबकि इसके विपरीत America में Federal Reserve सीधे एफएफआर का निर्धारण नहीं करता है। बताते चलें कि रेपो दर वह ब्याज दर होता है जिस पर आरबीआई भारतीय बैंकों को पैसा उधार देता है। फेडरल बैंक मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करके एफएफआर के लक्ष्य को प्राप्त करने का प्रयास करता है। इसलिए जब Federal Reserve अमेरिकी अर्थव्यवस्था में प्रचलित ब्याज दरों को बढ़ाना चाहता है तो वह मुद्रा आपूर्ति को कम कर देता है। Federal Reserve की यह आर्थिक प्रक्रिया अमेरिकी बैंकों को उपभोक्ताओं से उच्च ब्याज दर वसूलने के लिए मजबूर करता है। कई महीनों के लॉकडाउन और प्रतिबंधों के बाद अर्थशास्त्रियों को उम्मीद थी कि 2022 में मांग में वृद्धि से महामारी के बाद आर्थिक उछाल आएगा, लेकिन अमेरिकी मुद्रास्फीति और मंदी के बारे में चिंता कर रहे हैं। ऐसे में आइए अब उन कारणों को समझने की कोशिश करते हैं जिनके कारण America में मंदी की स्थिति पैदा हो रही है। खतरनाक रूप से बढ़ती मुद्रास्फीति को नियंत्रण में लाने के लिए Federal Reserve ने इस साल Federal Funds Rate में लगातार वृद्धि की। इस साल जून, जुलाई और सितंबर में होने वाली बैठकों में 75 बीपीएस यानी बेसिस पॉइंट्स तक की बढ़ोतरी की गई।
जिसकी वजह से निवेशक बाजार से दूरी बनाए हुए हैं। दूसरी वजह है कोरोना, जिसके कारण सभी देशों ने कई तरह की पाबंदियां लगाई। इससे एशिया की आपूर्ति श्रृंखला पर काफी प्रभाव पड़ा। यूक्रेन संघर्ष के कारण रूसी तेल और गैस के खिलाफ आर्थिक प्रतिबंधों ने 2021 में शुरू हुई अमेरिकी मुद्रास्फीति की समस्या को और बढ़ा दिया। Federal Reserve के पास मुद्रास्फीति को नियंत्रण में लाने के लिए कोई उपयुक्त योजना नहीं थी, जिसके कारण मुद्रास्फीति और भी तेजी से बढ़ी। Federal Reserve का सबसे पसंदीदा मूल्य सूचकांक व्यक्तिगत उपभोग व्यय संकेतक यानी personal consumption expenditures price index ने जुलाई 2022 की अपनी रिपोर्ट में अमेरिकी मुद्रास्फीति की दर को 6.3 प्रतिशत बताया है। मुद्रास्फीति की यह दर फरवरी 2022 में 5.3 प्रतिशत था, जबकि एक साल पहले यह दर 4.6 प्रतिशत था। आंकड़े भी बताते हैं कि वर्तमान मुद्रास्फीति 1980 के दशक की मुद्रास्फीति के करीब पहुंच गई है, जो कि अमेरिकी अर्थव्यवस्था के स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है। इसके अलावा उपभोक्ताओं को रोजमर्रा की वस्तुओं और सेवाओं की बढ़ी हुई लागत का खामियाजा भी भुगतना पड़ रहा है। अमेरिकी श्रम सांख्यिकी ब्यूरो ने 13 सितंबर को बताया कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, जो कि cost of living मापने का एक संकेतक है, यह पिछले साल की तुलना में आठ दशमलव तीन फीसद बढ़ गया है। वहीं अमेरिकी वैश्विक कंपनी सीएमई ग्रुप की माने तो अमेरिकी बॉन्ड बाजार सितंबर में 50 बीपीएस की दर से वृद्धि कर रहा था, जबकि नवंबर में इसके 75 बीपीएस की दर से वृद्धि करने का अनुमान है। यह स्थिति अमेरिकी अर्थव्यवस्था के लिए नकारात्मक संकेत है। साथ ही उच्च ब्याज दरों में वृद्धि के कारण अमेरिकी कंपनियों को अब बैंक से लोन लेना और भी महंगा हो गया है, खासकर नवाचार और विकास जैसे क्षेत्रों में निवेश करने के लिए। इसके अलावा क्रेडिट कार्ड, गिरवी जैसे ब्याज दरों में वृद्धि से अमेरिकियों को अर्थव्यवस्था में खर्च करने योग्य आय की कमी हो गई है। गौरतलब है कि मंदी के अनुमान के बीच कुछ ऐसे संकेतक भी हैं जो ये बताते हैं कि अमेरिकी अर्थव्यवस्था पर कोई विशेष फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो ऐसे में आइए अब इन संकेतकों को समझने की कोशिश करते हैं। बाजार की आशंकाओं और स्टॉक ब्रोकर्स की चेतावनी के बावजूद कई अर्थशास्त्रियों का मानना है कि वर्तमान परिस्थितियों से निपटने हेतु अमेरिकी अर्थव्यवस्था सक्षम है। कई रिपोर्टों के हवाले से खबर है कि America में नौकरी के मामले में वृद्धि हुई है। वहीं दूसरी तरफ वेतन वृद्धि भी कई दशकों की तुलना में अत्यंत मजबूत है।
आर्थिक मामलों के जानकारों का कहना है कि निवेशकों को घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। अमेरिकी श्रम बाजार की मजबूती से भी पता चलता है कि अमेरिकी मंदी की संभावना ना के बराबर है। बात यह भी है कि मंदी की आशंकाओं से निवेशकों के व्यवहार में बदलाव आएगा और वे बाजार से दूरी बनाएंगे, पर यह दूरी लंबे समय की नहीं होगी। असल में पिछले कुछ दशकों में America में मंदी काफी आम हो गई है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से लगभग हर पांच साल में America मंदी की चपेट में आया है। अमेरिकी मंदी की खासियत रही है कि पहले की तरह ये मंदी अब बहुत लंबे समय तक नहीं रहती है। इस संबंध में अमेरिकी अर्थव्यवस्था ने काफी मजबूती हासिल कर ली है। एक साधारण नजरिए से देखें तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से अमेरिकी मंदी की औसत अवधि सिर्फ ग्यारह दशमलव एक महीने चली है। 2020 की शुरुआत में covid-19 की वजह से आई मंदी भी सिर्फ दो महीनों तक ही चली। दरअसल हम मीडिया के आक्रामक एंकरों और हेडलाइन के आधार पर समझने लगे हैं कि मंदी बस हमारे दरवाजे पर खड़ी है, जबकि ऐसा है नहीं। मंदी आएगी या नहीं, यह टेलीविजन या कुछ अर्थशास्त्री नहीं तय करेंगे, बल्कि निवेशकों और उपभोक्ताओं का बाजार के प्रति रुझान तय करेगा। हालांकि एक पहलू यह भी है कि Federal Reserve द्वारा ब्याज दरों में वृद्धि से उनके अपने ही लोगों के लिए आर्थिक समस्याएं पैदा हो रही हैं। ऐसे में हमें समझना होगा कि आखिर ऐसी क्या वजहें हैं जो Federal Reserve को ऐसा करने के लिए प्रेरित कर रही हैं। तो आइए समझने की कोशिश करते हैं। गौरतलब है कि America ऐतिहासिक रूप से उच्च मुद्रास्फीति का सामना कर रहा है। वर्तमान में मुद्रास्फीति की दर दोहरे अंक को छूने के करीब है। इस संबंध में Federal Reserve अमेरिकी अर्थव्यवस्था में मूल्य स्थिरता को बहाल करने का उपाय कर रहा है। Federal Reserve द्वारा ब्याज दरों में वृद्धि इन्हीं उपायों में से एक है। Federal Reserve का लक्ष्य मुद्रास्फीति की दर को दो प्रतिशत तक कम करना है, जबकि सितंबर 2022 में यह आठ दशमलव दो प्रतिशत पर था। जैसा कि हम जानते ही हैं कि Federal Reserve प्रत्यक्ष रूप से एफएफआर का निर्धारण नहीं करता है, परंतु मुद्रा की आपूर्ति नियंत्रित करके बैंकों को अपने ब्याज दरों में वृद्धि करने को प्रेरित करता है। संयुक्त राज्य America के Federal Reserve के अध्यक्ष जेरोम पॉवेल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए कहा कि वह और उनकी टीम मुद्रास्फीति की दर को दो फीसदी के लक्ष्य तक लाने के लिए प्रतिबद्ध है। अमेरिकी परिवारों और व्यवसायों की खातिर मूल्य स्थिरता जरूरी है और इसको बहाल करने के लिए आवश्यक उपकरण और संकल्प दोनों हमारे पास हैं। मूल्य स्थिरता Federal Reserve की जिम्मेदारी है, क्योंकि यह America की अर्थव्यवस्था के आधार के रूप में कार्य करती है।
मूल्य स्थिरता के बिना अर्थव्यवस्था सभी के लिए अनुपयोगी साबित होगी। इस संबंध में विशेष रूप से देखा जाए तो मूल्य स्थिरता के बिना श्रम बाजार हेतु नियमित रूप से वो स्थितियां प्राप्त नहीं होंगी जो सभी के लिए लाभदायक हों। इसके अलावा ऐतिहासिक रिकॉर्ड बताते हैं कि अमेरिकी अर्थव्यवस्था में समय से पहले दी गई ढील नकारात्मक साबित हुई है। इस संबंध में लंबे समय तक अधिकतम रोजगार पैदा करने और स्थिर कीमतों को प्राप्त करने के लिए मूल्य स्थिरता को बहाल करना आवश्यक होता है। इसके अलावा मुद्रास्फीति को कम करने के लिए निम्न लेकिन निरंतर आर्थिक वृद्धि की प्रवृत्ति बेहतर होती है। साथ ही श्रम बाजार की स्थितियों में भी कुछ नरमी की जरूरत होती है। इससे साबित होता है कि स्वस्थ अमेरिकी अर्थव्यवस्था के लिए Federal Reserve द्वारा ऐसे उपाय जानबूझकर अपनाए जा रहे हैं। ऐसे में सवाल है कि क्या हो आगे की राह। ब्याज दरों की वृद्धि को लेकर लोगों के मन में दो सवाल प्रमुख रूप से उभर रहे हैं। पहला प्रश्न है कि ब्याज दरों में किस गति से बढ़ोतरी की जा सकती है। दूसरा कि Federal Reserve ब्याज दरों को कब तक बढ़ाएगा। इन दोनों सवालों के जवाब में Federal Reserve के अध्यक्ष जेरोम पॉवेल की प्रेस कॉन्फ्रेंस काफी हद तक स्पष्टता प्रदान करती है। ब्याज दरों में तेजी के पहले मुद्दे पर पॉवेल का मानना है कि एफएफआर वर्ष की शुरुआत से ही शून्य दशमलव दो पाँच प्रतिशत के लक्ष्य से चार प्रतिशत तक पहुंच गया है, जो कि ऐतिहासिक रूप से तेज गति है, परंतु मुद्रास्फीति में कमी लाने को लेकर निश्चित रूप से यह उचित उपाय है। इसका अर्थ हुआ कि मुद्रास्फीति को कम करने के लिए Federal Reserve द्वारा किसी भी हद तक ब्याज दरों में वृद्धि की जा सकती है। दूसरा सवाल एफएफआर की कटौती दर से जुड़ी है। आर्थिक विचारकों को उम्मीद है कि एफएफआर दोहरे अंक तक पहुंचने तक जारी रहेगा। हालांकि पॉवेल ने एफएफआर की बढ़ती दर की अंतिम सीमा को नहीं बताया, लेकिन यह कहा है कि समय के साथ इसका निर्धारण किया जाएगा। मुद्रास्फीति की दर को दो फीसद के लक्ष्य तक लाने के लिए जल्दबाजी होगी कि हम अपनी वृद्धि दर को रोकने के बारे में सोचें या बात करें। इस बात से यही संभावना व्यक्त की जा रही है कि जब मुद्रास्फीति की दर तेजी से नीचे नहीं गिरेगी, Federal Reserve अगले कुछ महीनों तक एफएफआर में वृद्धि जारी रखेगा। असल में बात यह है कि मंदी नौकरी के नुकसान और अन्य वित्तीय कठिनाइयों का कारण बनती है। साथ ही यह लंबी अवधि के निवेशकों के लिए बेहतरीन खरीदारी के अवसर भी पैदा करती है। हालांकि America में मंदी की संभावना कम ही है, फिर भी किसी कारण मंदी आती है तो अमेरिकी आर्थिक प्रणाली मंदी से निपटने में पूर्ण सक्षम है। आइए नोट कर लेते हैं आज का सवाल। अमेरिकी अर्थव्यवस्था मंदी की आशंकाओं से गुजर रहा है। इस कथन के आलोक में अपने विचार प्रस्तुत कीजिए।